हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो से हम लोग जान चुके हैं कि न्यूलैंड्स पीरियोडिक टेबल बना नहीं पाए थे और उनकी सूची में तीन तीन तत्वों के समूह के रूप में कुछ ही तत्व शामिल हो पाए थे। वह यह कल्पना नहीं कर पाए थे कि 56 से भी ज़्यादा एलिमेंट्स हो सकते हैं जिन्हें भविष्य में खोजा जा सकता है। यह सब कुछ हम लोग जान चुके हैं, लेकिन न्यूलैंड्स के अध्ययन से आगे की राह थोड़ी आसान ज़रूर हुई। उन्हें लग गया था कि एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ और उनके एटॉमिक मास के बीच कुछ न कुछ रिलेशंस ज़रूर हैं। मेंडलीव के द्वारा इन बातों की पुष्टि भी हुई। दामित्री मेंडलीव एक रूसी रसायन वैज्ञानिक थे और उन्होंने तत्वों के आवर्ती वर्गीकरण करके एक सारणी बनाने में सफलता हासिल की थी। यानी पहली बार वह पीरियोडिक टेबल बनाने में सफल हुए थे। वह अपने अध्ययन से यह पता लगा लिए थे कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणों में एक क्रमबद्ध बदलाव होता है और एक निश्चित अंतराल के बाद सिमिलर प्रॉपर्टीज़ वाली एलिमेंट्स मिल जाती हैं। यानी समान गुण धर्मों वाले तत्व एक निश्चित अंतराल के बाद पीरियोडिक टेबल में रखे जा सकते हैं। इसके लिए उन्होंने एक बहुत ही सिंपल ट्रिक निकाला था। उन्होंने तत्वों का नाम, परमाणु भार, उनके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से रिएक्शंस आदि की जानकारी इकट्ठी की, उस पर काफ़ी अध्ययन किया और उन्हें एक जगह पर लिख लिया। इसके लिए उन्होंने कार्डों का सहारा लिया, कुछ कार्ड बनाए। उनके समय में 63 एलिमेंट्स ही ज्ञात थे, इसलिए उन्होंने सभी एलिमेंट्स का सिंबल अलग अलग कार्ड पर लिख लिया और लिख करके उन्हें अपनी स्टडी रूम की दीवार पर इस तरह से सजाया कि सिमिलर प्रॉपर्टीज़ वाले एलिमेंट्स एक साथ आ जाएँ। इस तरह से वह अपनी कार्ड को सजा रहे थे कि सभी सिमिलर प्रॉपर्टीज़ वाले एलिमेंट्स एक साथ आ जाएँ और इस तरह बारी बारी से वह सभी कार्डों को ताकने में सफल हो गए तथा उन्होंने अंदाज़ा लगा लिया कि अगर एलिमेंट्स को एटॉमिक मास यानी उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते हुए क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित अंतराल के बाद ही सिमिलर प्रॉपर्टी वाला एलिमेंट आ जा रहा है। दोस्तों, इस तरह से उनका तेज दिमाग यह आसानी से पकड़ लिया कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन होते हैं, यानी physical and chemical properties of elements are the periodic functions of their atomic masses. यही मेंडलीव का आवर्त नियम कहलाता है। आशा है कि आप लोग इस बात को समझ गए होंगे कि अगर तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु क्रम में सजा दिया जाए तो एक निश्चित संख्या के बाद ऐसा तत्व आएगा जिसकी प्रॉपर्टी पहले वाले तत्व से मैच करेगी।
और कह सकते हैं कि एक निश्चित अंतराल के बाद समान गुण धर्म वाले तत्व एक साथ आते हैं। यही मेंडलीव्स का पीरियोडिक लॉ कहलाता है। इस लॉ को उन्होंने 1869 में दिया, यानी अठारह सौ उनहत्तर में, और इसके आधार पर सारणियाँ तैयार हुई। और सारणी जब दुनिया के सामने आई तो तहलका मच गया, क्योंकि उनके द्वारा तैयार सारणी यानी पीरियोडिक टेबल में बहुत सारी खासियतें थीं और केमिस्ट्स के लिए बहुत यूजफुल थीं। उनका पीरियोडिक टेबल की क्या खासियतें थीं कि लोग इतना यूजफुल मान रहे थे। तो आइए हम लोग भी जानते हैं। उनके टेबल में कुछ उदग्र कतारें यानी वर्टिकल लाइंस और कुछ क्षैतिज कतारें यानी हॉरिजॉन्टल लाइंस बनी हुई थी। इस तरह से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस के कटने से बॉक्स जैसी संरचना बन जा रही थी, जिसे ब्लॉक कह सकते हैं। अब उन बॉक्सों में एलिमेंट्स के सिंबल, उनका परमाणु द्रव्यमान आदि रखने की सहूलियत हो गई। वर्टिकल लाइंस वाली स्तंभों को वर्ग यानी ग्रुप्स और हॉरिजॉन्टल लाइंस वाली कतारों को पीरियड्स यानी आवर्त कहा जाता है। उनके टेबल में इस तरह से कुल आठ ग्रुप थे और सात पीरियड्स थी, यानी वर्गों की संख्या आठ थी और आवर्त सात थी। आप लोग समझ गए होंगे कि वर्टिकल कॉलम्स ग्रुप्स कहलाते हैं, जबकि हॉरिजॉन्टल रोज पीरियड्स कहलाती हैं। उनके वर्टिकल कॉलम्स यानी ग्रुप में दो उपवर्ग बनाए गए थे, उपवर्ग ए और उपवर्ग बी, और उनमें तत्वों को स्थान दिया गया था। उनके द्वारा बनाए गए पीरियोडिक टेबल से तत्वों के हाइड्राइड, ऑक्साइड आदि के फॉर्मूले को आसानी से समझा जा सकता था, यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के रिएक्शन से बनने वाले कंपाउंड्स के फॉर्मूलों को समझना आसान हो गया था। दोस्तों, उन्होंने हाइड्रोजन या ऑक्सीजन को इसलिए चुना था कि इनका रिएक्शंस अधिकतर एलिमेंट्स के साथ होता है। साथ ही उनकी टेबल की एक और खास बात थी कि टेबल में कुछ उन्होंने गैप छोड़ रखा था जहां कोई एलिमेंट नहीं आ रहा था। इस आधार पर उन्होंने कहा था कि भविष्य में कुछ ऐसी एलिमेंट्स इस तरह के गुणों वाली ढूंढी जा सकती हैं और उन्हें इन गैप्स में भरा जा सकेगा। और उन्होंने कुछ नामों की भी घोषणा कर दी थी, जैसे एका बोरॉन, एका सिलिकॉन और एका एल्युमिनियम। बाद में इस तरह के तत्व ढूंढे भी गए, जैसे क्रमशः स्कैंडियम, जर्मेनियम, गैलियम। बाद में कुछ नोबेल गैसों की खोज हो जाने के बाद उनके टेबल में एक अलग से वर्टिकल कतार बना करके जो टेबल के लास्ट में ग्रुप ओ जोड़ दिया गया और उस टेबल को और यूजफुल बना दिया गया। उनके टेबल से भविष्य में नए तत्वों की खोज की राह भी प्रशस्त हुई। दोस्तों, यह जान लीजिए कि उनके द्वारा बनाए गए टेबल में फिर भी कुछ डिफेक्ट्स थे, उनकी लिमिटेशंस थी।
उनके टेबल के कुछ डिफेक्ट्स हम लोग देखें। जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा कि उन्होंने अपने टेबल में तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में सजाया था, लेकिन उनका यह क्रम कहीं-कहीं टूट गया है। जैसे कोबाल्ट का परमाणु द्रव्यमान 58.9 होता है, जबकि निकल का 58.6। इस तरह से कोबाल्ट को निकल के पहले रख दिए, जिससे उनका बढ़ता हुआ परमाणु भार का एक क्रम जो था वो टूट गया। उसी तरह से टेलुरियम को आयोडीन के पहले रख दिया गया है, वहीं पर थोरियम को प्रोटेक्टियम के पहले रख दिया गया है। इस तरह से यह एक बड़ा डिफेक्ट है। वहीं पर आठवें वर्ग में तीन-तीन एलिमेंट्स को एक ही स्थान पर रख दिया गया है। उनके टेबल में हाइड्रोजन को ग्रुप वन ए में रख दिया गया है, जबकि हाइड्रोजन के गुण वर्ग एक के तत्वों के साथ तो सिमिलरिटी रखता ही है, साथ ही साथ वर्ग सात के हैलोजन के तत्वों के साथ भी उनकी प्रॉपर्टीज की मैचिंग है, यानी सिमिलर प्रॉपर्टीज वो हैलोजन के साथ भी दिखाते हैं। इस तरह से उनके पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन का अप्रोप्रिएट स्थान नहीं है। उनके पीरियोडिक टेबल में समस्थानिकों को भी उचित स्थान नहीं दिया जा सकता है, यानी आइसोटोप्स को कोई अप्रोप्रिएट प्लेस नहीं मिल सकता है। हम लोगों को जानना चाहिए कि समस्थानिक यानी आइसोटोप्स एक ही तत्व के ऐसे रूप हैं जिनके परमाणु द्रव्यमान तो अलग-अलग होते हैं, लेकिन परमाणु संख्या एक ही होती है और द्रव्यमान में अंतर होने की वजह से उन्हें अलग-अलग स्थानों पर रखा जाता। लेकिन इतने सारे डिफेक्ट्स होने के बावजूद भी, टेबल की लिमिटेशंस होने के बावजूद भी बहुत दिनों तक वह टेबल प्रचलित रही तथा रसायन शास्त्रियों के लिए उपयोगी बनी रही।
इसलिए मेंडलीव को आवर्त सारणी का पिता भी कहा जाता है, यानी father of the periodic table.
साथ ही कुछ केमिस्टों को अब लगने लगा था कि परमाणु द्रव्यमान के आधार पर एलिमेंट्स का क्लासिफिकेशन सटीक नहीं हो सकता है और इस तरह से आगे के शोधों की राह खुली रही और मौजले ने एक नया पीरियोडिक लॉ दिया जो तत्वों के परमाणु संख्या पर आधारित थी और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल उसी आधार पर बने हुए हैं। इसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में अच्छी तरह से जानेंगे।